भारत का संविधान दुनिया का सबसे लंबा लिखित संविधान है। इसमें लगभग एक लाख पैंतालीस हजार शब्द हैं। वर्तमान में इसमें एक प्रस्तावना, बारह अनुसूचियां, पच्चीस भाग, पांच परिशिष्ट, चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद और 101 संशोधन है। मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग एवं 8 अनुसूचियां थी। दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन में भारत का संविधान पूरा हुआ। जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल संविधान सभा के प्रमुख सदस्य थे। 114 दिनों तक बहस चली, 12 अधिवेशन हुए, एक सौ छियासठ दिन बैठक की गई। संविधान सभा के 389 सदस्यों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंतिम दिन जब बनकर तैयार हुआ, दो सौ चौरासी सदस्यों ने इस पर हस्ताक्षर किए। 10 देशों से लिया गया यह संविधान है। संयुक्त राज्य अमेरिका से मौलिक अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और संविधान की सर्वोच्चता को ली गई, जबकि ब्रिटेन से संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता, संसदीय विशेषाधिकार लिया गया। आयरलैंड से नीति निर्देशक तत्व लिए गए। ऑस्ट्रेलिया से समवर्ती सूची, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन लिया गया। जर्मनी से आपातकाल के समय राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियां, जबकि साउथ अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया ली गई। कनाडा से संघात्मक विशेषताएं, राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति, सोवियत संघ से मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किया गया, जबकि जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, फ्रांस से प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श का सिद्धांत जोड़ा गया।